Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो ये हमारी दूसरी क्लास है ईवीएस की और इसकी पहली क्लास हो चुकी है, जिसने नहीं देखा है एंड स्क्रीन पे आपको मिल जाएगा। डे वन था, आज हमारा डे टू है। और ये मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगी, आप चाहे CTET की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप UPTET की, फिर चाहे आप supertet की, आपको ही पता है सब में ईवीएस पूछता ही है, तो ये सभी के लिए है। क्योंकि अब CTET में भी वो ज़माना चला गया है, अब CTET में साइंस वाले क्वेश्चन आए हैं इस बार, तो जो लोग भी ये वीडियो देखेंगे उन्हें हर एक एग्जाम में जिसमें भी ईवीएस आता है उसमें बहुत हेल्प मिलेगा। और अगर आपको राइटिंग या कुछ भी समझ में ना आया तो आप मेरे को बताना, मैं इसको दोबारा से अच्छे से लिख के टेलीग्राम पे भेज दूंगी, क्योंकि पीडीएफ वगैरह आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। तो टेलीग्राम का लिंक मैंने दिया हुआ है अपने description box and comment box में, आप ज्वाइन हो जाइएगा। वहाँ पे मैंने दो क्लास की पीडीएफ भेज दी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये मेहनत आपके लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं आपको ना कम समय में बहुत सारे क्वेश्चंस कराने की कोशिश करूंगी, क्योंकि मैं आपको आधा घंटा बीस मिनट ले लूँ और चार पांच क्वेश्चन कराऊँ, कोई मतलब नहीं है। इसीलिए मैंने ये शॉर्ट नोट्स और मेरे ये खुद के नोट्स हैं, मैंने इसी तरीके से पढ़ाई की है ताकि आपको रिवीजन के लिए ना बहुत आसानी हो, बस एक नज़र डालना हो और आपका तुरंत आपको क्वेश्चन जो है याद हो जाए। तो चलो देखते हैं। सबसे पहले देखो, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, जो भी क्वेश्चंस मैं करा रही हूँ वो सब पूछे हुए हैं, तो इसलिए आपको ये नहीं सोचना है कि आएगा कि नहीं आएगा। इसमें से क्वेश्चंस बहुत मिला था। देखो, पहला क्वेश्चन ये है कि डीएनए का हेलिक्स मॉडल किसने दिया है, तो ये किसने दिया है? वॉटसन क्रिक ने। ये साइंस का क्वेश्चन है, बट आपको पता होगा ईवीएस में साइंस भी आता है। तो किसने दिया है? वॉटसन एंड क्रिक ने। दूसरा क्वेश्चन है एथिलीन। एथिलीन का पूछा था ना कि यूज किस में करते हैं। आपको पता होगा कि हम फलों को पकाने में किसका यूज करते हैं, आपने कार्बाइड का नाम सुना होगा, बट एथिलीन का भी यूज हम किस में करते हैं? फलों को पकाने में। दूसरा है कि वृद्धि हार्मोन किसको कहते हैं। जो वृद्धि हार्मोन, जो ग्रोथ हार्मोन है पादप की, याद रखना ये किसका है? प्लांट का। तो प्लांट का जो वृद्धि हार्मोन है जिससे वो उनके में वृद्धि होती है, तो वो है ऑक्सीन, ठीक है, ऑक्सीन है, आपको ये नाम याद रखना है। अब आगे देखते हैं, ये देखिए, अगर मैं पूछूं कि जो पादप है, ये तो वृद्धि हार्मोन था, बट लंबाई बढ़ाने वाला जो प्लांट्स होते हैं ना, पादप का लंबाई बढ़ाने वाला हार्मोन कौन सा होता है, तो वो है जिब्रेलिन्स। याद रखना है ये, इसको मैं एक बार और लिख देती हूँ, ये है जिब्रेलिन्स। और ये पता है, ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ उसको बहुत से लोग शायद पहली बार भी सुन रहे होंगे ये आंसर जिब्रेलिन्स, और ये पूछा हुआ है, ये साइंस के क्वेश्चन है और आएगा भी। तो जिब्रेलिन्स क्या है? लंबाई बढ़ाने वाला है पादप की, प्लांट का। अब चलिए, इसमें आपको एसएसटी के भी क्वेश्चन मिलेंगे, जैसा कि आपको पता है ईवीएस में सब कुछ पूछता है। और ये है राज्य पुनर्गठन आयोग, आपको पता होगा कि पूछता है डायरेक्ट, दोनों तरीके से पूछता है क्वेश्चन। पूछ देगा फजल अली, फजल अली आयोग किससे संबंधित है, तो आपको पता होना चाहिए राज्य पुनर्गठन आयोग से, या फिर राज्य पुनर्गठन आयोग का किससे संबंध है, फजल अली आयोग से। तो इस तरीके से आपको दोनों तरीके से पढ़ना है ताकि आप दोनों तरीके से कुछ भी कुछ क्वेश्चन पूछे एग्जामिनर, आप इसका आंसर दे पाएँ। आगे का देखिए, ये इसमें से ना मैं हंड्रेड परसेंट एकदम कंफर्म हूँ, UPTET में तो पूछा है, supertet में भी पूछा है, आप उठाकर देख लीजिए पेपर, CTET में भी पूछेगा, कुछ भी पूछ सकता है। इसको आपको एकदम ध्यान से रखना है, इसलिए पूरा ही मैंने नोट कर लिया है।
लिखा था कि एशिया का सबसे बड़ा जो पशु मेला है वो कौन सा है, तो वो है सोनपुर मेला। आप मुझे बताना सोनपुर मेला कहाँ पे, किस राज्य में है, कमेंट जरूर करिएगा, ये क्वेश्चन है। तो एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला पूछेगा तो वो है सोनपुर मेला। अब यहाँ से देखिए ये एक बार पूछा हुआ है, पुष्कर मेला पूछा था तो देखो पुष्कर मेला कहाँ पर है, अजमेर में है, और ये कहाँ पे पड़ेगा, राजस्थान। महाकुंभ आपको पता ही होगा, महाकुंभ तो सभी को पता है, प्रयागराज है। सोनपुर मेला, चलो यही आंसर मिल गया, मैंने क्वेश्चन पूछा बट आंसर भी मिल गया। सोनपुर मेला हरिहर बिहार में है, ठीक है, ये जो मैंने क्वेश्चन पूछा था बिहार राज्य में है। कजली, कजली जो मेला है वो है महोबा उत्तर प्रदेश। बटेश्वर पशु मेला यह है आगरा। खिचड़ी मेला तो ये है गोरखपुर, जीकेपी जिसे बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, जीकेपी को क्या बोलते हैं, गोरखपुर बोलते हैं। तो ये मैंने शॉर्ट फॉर्म में नोट किया था ताकि कम समय में मैं ज़्यादा कुछ लिख सकूं। उसके बाद से देखिए नीचे आप अपने नोट्स खुद से बनाइएगा। सुलह कुल उत्सव जो है, जहाँ पे सुलह होता है, सुलह कुल उत्सव, तो ये है आगरा में है। दादरी पशु मेला, दादरी पशु मेला बलिया में है। और सबसे अधिक मेला कहाँ पे लगता है, सर्वाधिक मेला, तो वो है मथुरा में, सबसे अधिक मेला होता है मथुरा में। तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। अब चलिए कुछ UPTET होगा तो उसमें यूपी के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, वो हम देख लेते हैं। देखिए जो पहला क्वेश्चन है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, ये पूछता है ना कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, एक तो पूछेगा कौन से राज्य में है, तो उत्तर प्रदेश का ही है, आपको पता है, और किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये बारहसिंगा के लिए एकमात्र नेशनल पार्क है, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश का एकमात्र नेशनल पार्क है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, और 1977 में इसकी स्थापना हुई थी। ये डेट में भी मैंने, डेट भी लिखा है मैंने। और किस चीज़ के लिए, बारहसिंगा के लिए एकमात्र नेशनल पार्क है। अब ये राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य ये किसके लिए फेमस है, आपने सुना होगा ना, पूछता है काजीरंगा जो है एक सिंग वाले गंडे के लिए फेमस है, तो अब पार्क की विशेषताएं पूछता है कि किसके लिए फेमस है। तो वैसे ही राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य किसके लिए फेमस है, घड़ियाल के लिए, मगरमच्छ के लिए, ठीक है। महावीर स्वामी, ये वाला क्वेश्चन, ये देखिए तीसरा नंबर, महावीर स्वामी वन्य जीव अभ्यारण्य ये जो है कहाँ पर है, तो ललितपुर में है, उत्तर प्रदेश का ही है ना, तो उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है, ललितपुर में, और ये सबसे छोटा है, तो आपसे पूछ सकता है सबसे छोटा वाला कौन सा है, तो महावीर स्वामी वन्य जीव अभ्यारण्य। ये मैं आपको वन्य जीव अभ्यारण्य बता रही हूँ, नेशनल पार्क तो हमारा है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। अब ये सबसे छोटा था तो सबसे बड़ा भी पूछ सकता है, तो सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है, तो वो है हस्तिनापुर। हस्तिनापुर वन्य जीव अभ्यारण्य जो है सबसे बड़ा है उत्तर प्रदेश का, सबसे छोटा ललितपुर वाला है जो कि जिसका नाम क्या है, महावीर स्वामी। पीलीभीत टाइगर रिजर्व आपको पता होना चाहिए, इसका जो है कब हुआ था, 2008 में। अगर पूछ ले कौन सा टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में है तो आपको नाम पता होना चाहिए ना, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, 2008 में इसकी स्थापना हुई थी, और इसको एक बार टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड भी मिल चुका है। ये भी पूछ सकता है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जो है टाइगर रिजर्व है जिसे टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड मिल चुका है। और ये करंट अफेयर का भी क्वेश्चन था क्योंकि इसको टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड बाद में तमिलनाडु को मिला था, बट यस पीलीभीत को भी मिला हुआ है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
चलिए अब हम कुछ बांध से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं उत्तर प्रदेश का। देखिए रिहंद बांध आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में ही है। उत्तर प्रदेश का अगर बांध का नाम पूछता है कि इसमें से बताओ कौन सा उत्तर प्रदेश में है, तो रिहंद बांध परियोजना उत्तर प्रदेश में है। गंगा और यमुना का संगम कहाँ पे होता है? तो वो होता है प्रयागराज में। प्रयागराज ऑप्शन में मिलेगा, बनारस मिलेगा, आपको गोरखपुर मिल जाएगा, आपको लखनऊ मिल जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए प्रयागराज में जो है गंगा यमुना का संगम होता है। अच्छा, लखनऊ में कौन सी नदी है ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। लखनऊ किस नदी के किनारे बसा हुआ है, कमेंट जरूर कीजिएगा। अच्छा, इससे क्वेश्चन बहुत पूछा था कि सूर्य में ऊर्जा, और मैं आपको बताऊं ये क्वेश्चन जो है ना UPTET के पेपर टू में भी पूछा था, एसएसटी वाले में भी, और पेपर वन में भी पूछ लिया था कि जो सूर्य में ऊर्जा है वो किससे उत्पन्न होता है, तो वो होता है नाभिकीय संलयन से। जो सूर्य की जो ऊर्जा आती है, सूर्य में जो ऊर्जा है वो नाभिकीय संलयन से उत्पन्न होती है। ये आपको ध्यान रखना है। नए नए क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, मजा आएगा पढ़ाई करने में। बस चैनल से बने रहो और हाँ, वीडियो को प्लीज़ लाइक करो। आप लोग लाइक नहीं करते हो, ना ही सब्सक्राइब करते हो। तो आपको पता चल गया होगा नाभिकीय संलयन से उत्पन्न होता है। अब ये देखिए शुक्र, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं वीनस, इसको हम क्या बोलते हैं? हम इसको सुबह और शाम का तारा, आपने सुना होगा कि इवनिंग एंड मॉर्निंग स्टार, सुबह और शाम का स्टार या तारा किसे कहते हैं? तो वो है शुक्र, वीनस को कहते हैं इवनिंग एंड मॉर्निंग स्टार। अब देखो मैंने आपको क्वेश्चन कराया था ना कि नाभिकीय संलयन जो है सूर्य में ऊर्जा से उत्पन्न होती है, मतलब नाभिकीय संलयन की वजह से सूर्य में ऊर्जा जो है उत्पन्न होती है। तो आपने कभी सुना है नाभिकीय विखंडन, जो परमाणु बम, जो एटम बम बनते हैं वो किसकी वजह से? उसमें नाभिकीय विखंडन की वजह से। तो ये, ये परमाणु बम वाला क्वेश्चन पूछा था, तो उसमें ऑप्शन में नाभिकीय विखंडन भी लिखा था, नाभिकीय संलयन में संलयन भी लिखा था। तो याद रखना जब भी सूर्य में ऊर्जा की बात आएगी तो आपको किसके साथ जाना है? आपको जाना है नाभिकीय संलयन की तरफ जाना है। जब भी परमाणु बम की बात आएगी तो परमाणु बम में आपको नाभिकीय विखंडन लगाना है। ये छोटे-छोटे से मिस्टेक एग्जाम में हमारे बहुत नंबर कम करा देते हैं, इसी वजह से मैंने दोनों क्वेश्चन नोट किया है। नाभिकीय संलयन सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न होती है, नाभिकीय विखंडन परमाणु बम जब आप बनाते हो उसमें नाभिकीय विखंडन का हम यूज करते हैं। ठीक है, तो ये दोनों क्वेश्चन आपके तैयार हो गए। अब चलिए, अच्छा ये क्वेश्चन कई बार पूछा था और अभी तो फिर ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, आप ये नाम ना भी याद रखें तो चलेगा, बट ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ पर है? तो ये कोलकाता में है। ठीक है, बहुत से और लोग जो है लखनऊ लगा देते हैं, लखनऊ भी ऑप्शन में दिया रहता है, तो याद रखना जूलॉजिकल, याद रखना जू आपको पता है सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ पे है? कोलकाता में ही है, तो उसे याद रख सकते हो आप, zoological survey of India Kolkata में है। अब ये क्वेश्चन देखिए, ये आठवां, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियान अभियांत्रिक अनुसंधान संस्थान, जिसे हम इंग्लिश में नीरी बोलते हैं, और नीरी का फुल फॉर्म इंग्लिश में आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मोस्टली ये नीरी भी करके पूछ देता है, और इसका मैंने पूरा फुल फॉर्म हिंदी में लिखा है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक का मतलब क्या होता है? इंजीनियरिंग, ठीक है, अभियांत्रिक इंजीनियर का, इंजीनियर का हिंदी में अभियांत्रिक होता है, तो अभियांत्रिक अनुसंधान संस्थान नीरी, नीरी कहाँ पे? नागपुर में। आप एन से याद रख सकते हो, एन से नागपुर। तो नीरी कहाँ पे है? नागपुर में है। और ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछते हैं।
बाकी देख लो, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, अगर फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया पूछेगा तो वो हमारा देहरादून में है, नीरी पूछेगा तो नागपुर में है, और भारतीय वन प्रबंधन संस्थान पूछेगा तो भोपाल में है। और अगर राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र, डेयरी का मतलब दूध, तो वो सबसे बड़ा कहाँ पर है? करनाल हरियाणा में है। अब देख रहे हो कितने अच्छे क्वेश्चंस आपके यहाँ पे तैयार हो गए। अगर मैं थोड़ा सा इसको ऐसे करके दिखाना चाहूँ, थोड़ा सा देख लीजिए जूम करके, ये जो नीचे के जो मैंने रेड में लिखा है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा। एक बार और मैं आपको इसको बता देती हूँ, फिर हम वीडियो को ख़त्म करते हैं। शाम को सात बजे आपकी सीडीपी की क्लास आएगी और वो भी ऐसे ही क्लासेज होंगे जो मेरे खुद के नोट्स हैं, जहाँ से मुझे फ़ायदा हुआ था, जिसकी वजह से मुझे एक सौ बीस प्लस, एक सौ पच्चीस प्लस मिला है। मैंने अपना मार्कशीट भी शेयर किया है, क्या छुपाना है, आप जाकर देख सकते हो ताकि आपको भरोसा हो पाए। मैंने CTET, UPTET सबके नंबर अपने शो किए हैं, रिजल्ट अपना नाम के साथ है। तो यहीं पे हम इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। एक बार मैं आपको बता देती हूँ सबसे एक बार और देखो, अगर जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया पूछेगा तो कोलकाता लगा देना, नीरी पूछेगा राष्ट्रीय पर्यावरण अभियान अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान तो नागपुर लगा देना, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया पूछेगा तो देहरादून कर देना, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान पूछेगा तो भोपाल कर देना, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र पूछेगा तो आप करनाल हरियाणा कर देना। तो ये थी आज की क्लास। आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी। पीडीएफ आप अपने नोट्स तो बनाइएगा ही, बट अगर आपको पीडीएफ ही चाहिए होगा तो टेलीग्राम पे मैं आपको भेज दूंगी शाम तक, और सारे टेली पीडीएफ टेलीग्राम पे ही मिलेंगे आपको। तो चलिए, पसंद आता है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी क्लासेस मिलती रहें। अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट कराऊंगी, बाद में सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं यहीं इसी चैनल पे डिस्कस करूंगी, एकदम फ्री। कोई ज़रूरत नहीं है आपको ज़्यादा पैसे लेकर कोई कोर्स खरीदने का, जब आपको सब कुछ फ्री में मिल रहा है। हाँ, बस प्रीवियस ईयर पेपर अपने पास रखना जरूर, ताकि आप हर दिन प्रीवियस ईयर पेपर कर सकें। यहीं पर पैसा इन्वेस्ट करो, बाकी कहीं पैसा लगाने की जरूरत नहीं है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.